अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग एक नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं आप लोगों के उर्दू बुक का, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से और इंटरेस्टिंग भी है, और ये चैप्टर आप लोगों को जानना ज़रूरी भी है। एज ए स्टूडेंट आप लोगों को ये चीज़ जाननी चाहिए, ठीक है। ये चैप्टर का नाम है global warming, जिसको उर्दू में बोलते हैं aalmi hiddat, या फिर इसको एक और नाम दिया गया है tamajte arji, ठीक है। ये एक अफसाना नहीं है, ये बात ध्यान में रखिएगा, ये एक मजमून है। मजमून मतलब समझते हैं, ए से निबंध, जो आप बचपन में लिखा करते होंगे गाय भैंस पर, तो वो छोटा-छोटा मजमून होता था, लेकिन ये जो है ना global warming, ये बहुत बड़ा मजमून है, ठीक है, ये तवील मजमून। और यहाँ पर बात आती है global warming के चैप्टर, सॉरी मुसन्निफ़ कौन है, राइटर कौन है, इसमें तो कहीं राइटर दिख ही नहीं रहे हैं। तो देखिए ये जो चैप्टर है ना, ये आप लोगों के लिए जानकारी के तौर पर दिया गया है, आप लोगों को ये चीज़ जाननी चाहिए इसलिए दिया गया है, और इसीलिए इस चैप्टर के राइटर कोई नहीं है, मुसन्निफ़ कोई नहीं है। ये चीज़ आप लोगों को जाननी चाहिए, जानकारी के तौर पर आप लोगों को ये chapter 6 बना दिया गया है, ठीक है। अब चलिए समझते हैं global warming किसे कहते हैं, aalmi hiddat। देखिए हम अपने पृथ्वी पर रहते हैं, पृथ्वी एक ऐसा हम लोगों का प्लानेट है, अर्थ ही हम लोगों का एक ऐसा मात्र प्लानेट है जिस पर जीवन संभव है। प्लानेट को उर्दू में क्या बोलते हैं, सैयारा बोलते हैं, ठीक है। तो हम लोगों का अर्थ ही एक ऐसा सैयारा है, पृथ्वी एक ऐसा प्लानेट है जिस पर जीवन यानी कि लाइफ, जीवन संभव है। पृथ्वी को छोड़कर ऐसा कोई भी प्लानेट नहीं है जिस पर जीवन संभव हो सके, सिर्फ और सिर्फ हम लोगों का पृथ्वी है। और इस तरह हम लोगों के पृथ्वी पर उस तरह का एटमॉस्फेयर, हर एक चीज़ क्या है हम लोगों के लिए सूटेबल है। यहाँ के पेड़ पौधे, यहाँ के जानवर, यहाँ के इंसान के, के लिए ये पृथ्वी का क्या है, एटमॉस्फेयर सूटेबल है, मुनासिब है। लेकिन पिछले 30-40 वर्षों से यानी कि 30-40 सालों से हम लोगों के ज़मीन का जो दर्जा हरारत है यानी कि टेम्परेचर है, याद रखिएगा टेम्परेचर को उर्दू में क्या बोलते हैं, दर्जा हरारत, वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है, रफ्ता रफ्ता बढ़ रहा है। रफ्ता रफ्ता मतलब धीरे धीरे, ये भी याद रखिएगा। तो यही बात है जो हम लोगों का पृथ्वी, सॉरी हम लोगों का जो ज़मीन है इसका दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर जो लगातार बढ़ते जा रहा है, अब तो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है अभी के युग में, ठीक है, बहुत तेज़ी से लगातार बढ़ रहा है टेम्परेचर, इसी को बोलते हैं global warming. Global warming किसे कहते हैं, ज़मीन का टेम्परेचर लगातार बढ़ने लगना क्या कहलाता है, global warming, aalmi hiddat या फिर tamajte arji, कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। इस पर बहुत सालों से क्या हो रहा है, लगभग 10 वर्षों से, 10 सालों से साइंस जो साइंटिस्ट होते हैं वो, वो भी क्या है इस पर फिक्रमंद है, इस पर जिक्र और चर्चा कर रहे हैं कि क्या किया जाए, ये बहुत ही क्या है। और हाँ, ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा, पूछता है कि global warming कैसा मसला है, तो संगीन मसला है, ठीक है। संगीन मतलब सीरियस, सीरियस पॉइंट है ये, इस पर ध्यान देना चाहिए। और यहाँ तक कि साइंटिस्ट भी इस पर बहुत ज़्यादा फिक्रमंद है, ठीक है। तो हम लोगों का जो global warming है ये दुनिया के लिए, सिर्फ हम ही लोगों के लिए नहीं है, सिर्फ इंडिया के लिए ही नहीं, पूरे दुनिया के लिए क्या है, एक संगीन मसला है, सीरियस मसला है, ठीक है।
लेकिन बात आती है, और यहाँ तक कि ये जो मसला है संगीन, ये यूएनओ में भी पहुँच चुका है। यूएनओ जानते हैं, ये एक संगठन है जहाँ पर सभी देश जाते हैं और मीटिंग करते हैं। तो यूएनओ का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। यहाँ पर सभी देश जाते हैं और वहाँ पर बैठक होती है। यहाँ तक कि ये यूएनओ में भी बात चला गया है global warming का। सोचिए कितना ज़्यादा इजाफा हो रहा है, बढ़ंती हो रहा है टेम्परेचर में हम लोग के ज़मीन का, ठीक है। तो बात आती है कि ऐसा क्यों हो रहा है, कोई तो रीज़न होगा। तो इसका कारण है हम लोग खुद इंसान, ठीक है, जिसे वैज्ञानिक यानी कि साइंटिस्टों ने एक और नाम दे दिया गया है, दे दिया है ग्रीन हाउस गैसों के असरात, यानी कि effect of green house gas. जितना ही ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस रहेगा उतना ही ज़्यादा global warming उतना ही ज़्यादा global warming होगा, यानी कि हम लोग के ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है। और एक तरह से ग्रीन हाउस गैस को बढ़ाने के लिए हम ही लोग जिम्मेदार हैं, ठीक है। तो इनडायरेक्टली global warming बढ़ने का जो कारण है मेन, वो हम लोग खुद इंसान है, पूरी दुनिया के लोग हैं, ठीक है। ज़रा समझिए कि ग्रीन हाउस गैस कहते किसे हैं। ग्रीन हाउस गैस ना इन सभी गैसों को कहते हैं, जैसे कि carbon dioxide, methane, nitrous oxide और वगैरह वगैरह बहुत सारे गैस है जो हमारे ज़मीन के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, उनको क्या बोलते हैं? Green house gas. और इसमें जो मेन गैस है वो है हम लोगों का mithen. कौन सा है? mithen, ठीक है। और इसी में ज़्यादा बढ़ंती होगी तो ग्रीन हाउस में ज़्यादा इजाफा होगा, और जब मतलब बढ़ंती होगी तो ग्रीन हाउस में जब ज़्यादा बढ़ंती होगी तो हम लोगों का global warming यानी कि ज़मीन का टेम्परेचर क्या होगा, और भी ज़्यादा बढ़ेगा, ठीक है। तो देखिए carbon dioxide जो है ना वो पहले की तुलना में इकतीस परसेंट बढ़ चुका है, ठीक है। इकतीस प्रतिशत इसमें बढ़ंती हो चुकी है सी ओ टू गैस में। सी ओ टू आप लोग इसको केमिस्ट्री में पढ़े होंगे ना, carbon dioxide C A two, methane को सी एच फोर दिखाते हैं और नाइट्रस का जो सिंबल होता है वो एन ओ टू होता है, ये तो पढ़े होंगे। mithen में एक सौ उनचास प्रतिशत का क्या हो गया है, इजाफा हो गया है, बढ़ंती हो गया है। सोचिए एक सौ उनचास परसेंट, तो ग्रीन हाउस गैस तो बढ़ेगा ही ना, और क्या होगा, global warming भी बढ़ेगा, ठीक है। और बात आती है यहाँ पर mithen आखिर कहाँ से, carbon dioxide तो आप लोग दे-, सो-, दे-, जानते ही हैं, carbon dioxide जो हवा में पाया जाता है और आजकल धूल धुआं के कारण सबसे ज़्यादा carbon dioxide क्या हो रहा है, फैल रहा है। और mithen जो होता है ये गाय के गोबर से फैलता है। गाय के गोबर का आप लोग देखे होंगे, देहात में गांव के लोगों में बोलते हैं गाय के गोबर को शायद वो क्या गैठी बोलते हैं, शायद मैं सुनी हूँ, ठीक है। तो उसको जलाने से क्या होता है, mithen गैस का निर्माण होता है। सबसे ज़्यादा उसी से कोयला, वो गोबर, गाय के गोबर या फिर धान के खेत से mithen गैस सबसे ज़्यादा बढ़ता है। और mithen गैस को ही इनडायरेक्टली हम बोल सकते हैं green house gas. Green house gas में जो मेन गैस होता है वो होता है mithen गैस, ठीक है। उसके बाद ये सभी गैस होते हैं जो ग्रीन हाउस गैस के लिए जिम्मेदार होते हैं, बढ़ने के लिए जिम्मेदार होते हैं, ठीक है।
अब देखिए इसका बढ़ने का कौन सा रीज़न है, हम लोग क्या एक्टिविटीज़ करते हैं जिसकी वजह से ये सभी गैस बढ़ते हैं। सबसे पहले तो कल कारखाने यानी कि बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हम लोग के इंडिया में खुल रही है। इंडिया में क्या पूरी दुनिया में खुल रही है, सिर्फ इंडिया थोड़ा ना जिम्मेदार होगा, पूरी दुनिया जिम्मेदार होगी, ठीक है। कल कारखाने यानी कि फैक्ट्री सारी बहुत बड़ी बड़ी खुल रही है। मोटर गाड़ियों के इजाफा हो रहा है। जब मोटर गाड़ियाँ ज़्यादा ज़्यादा क्या होगा, बेचा जाएगा। और एक तरह से मोटर गाड़ियाँ क्यों ज़्यादा बेचा जा रहा है, क्योंकि जनसंख्या वृद्धि है। जितना ही ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि होगा उतना ही ज़्यादा लोग मोटर गाड़ियाँ खरीदेंगे, ठीक है। तो मोटर गाड़ियों के इजाफा में उससे जो धूल धुआं निकलता है ना, वो क्या होता है, एक तरह से Green house gass ही होता है, जो कि हम लोग के पृथ्वी ज़मीन के क्या होता है, टेम्परेचर को बढ़ाता है। उसके बाद से जंगलों के बेतहाशा कटना, ठीक है, यहाँ पर घटना लिख दी हूँ, अब हो गया कटना, ठीक है। जंगलों का बेतहाशा कटना, आजकल कहाँ ज़्यादा जंगल बचे हैं पूरे हम लोगों के इंडिया में या फिर पूरे दुनिया में। जनसंख्या वृद्धि के कारण लोग क्या कर रहे हैं, अब, अब अपना अपना घर बना रहे हैं, जंगलों को हटाकर क्या कर रहे हैं, अब अपना अपना घर बना रहे हैं और बहुत सारे पेड़ पौधे काट दिए जा रहे हैं। देखिए रहने का, पेड़ पौधे और जंगलों के रहने का क्या फ़ायदा है। जब पेड़ पौधे रहते हैं ना तो सूरज से जो किरणें आती है वो पेड़ पौधे क्या करते हैं, उनकी गर्मी को ऑब्जॉर्व कर लेते हैं और हमारे ज़मीन तक नहीं जा पाता है वो सूरज की किरणें, और हमारा ज़मीन गर्म नहीं हो पाता है, जिसके वजह से हमारा क्या हो जाए, global warming नहीं बढ़ेगा, ठीक है। लेकिन होता क्या है, आजकल जंगल काट दिए जा रहे हैं, पेड़ पौधे हटा दिए जा रहे हैं, तो हम लोगों का ज़मीन पर क्या हो रहा है, डायरेक्ट सूरज की किरणें आकर पड़ रही हैं और वहाँ का जो ज़मीन का नमी है वो ख़त्म हो जा रहा है, वहाँ ज़मीन की पानी सूख जा रही है, ठीक है, जिसके वजह से ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और global warming देखने को मिल रहा है, ठीक है। ज़्यादा गैस से पैदा हो रही है, आजकल प्लास्टिक व्लास्टिक बहुत ज़्यादा जलाया जा रहा है ना, इसीलिए ये सब क्या है, ये सब है Green house gass, ठीक है, जो क्या कर रहे हैं, global warming को बढ़ावा दे रहे हैं। आगे देखिए, अब देखिए साइंसदां के ख्याल से यानी कि साइंटिस्ट के ख्याल से पिछले सौ वर्षों में दर्जा हरारत तकरीबन जीरो पॉइंट पचहत्तर, जीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड क्या हो गया है, बढ़ गया है, ठीक है। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो इक्कीसवीं सदी में एक डिग्री सेल्सियस से लेकर छः डिग्री सेल्सियस तक क्या होगा, हम लोगों का ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, और जिसके वजह से जो हमें इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा, मतलब नुकसान देखने को मिलेगा, प्रभाव हम लोग की पृथ्वी पर, वो क्या होगा, समुद्री बर्फ़ के बड़े बड़े तोंदे और पहाड़ क्या होने लगेंगे, पिघलने लगेंगे। नॉर्थ पोल और साउथ पोल जानते हैं ना, जहाँ पर बर्फ़ के पहाड़ बहुत बड़े होते हैं, अंटार्कटिका, तो वो क्या होंगे, जैसे जैसे ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, वो बर्फ़ के पहाड़, बर्फ़ के बड़े बड़े गोले क्या होंगे, पिघलना स्टार्ट करेंगे, और पिघलना स्टार्ट करेंगे तो समुद्र का स्तर क्या होगा, बढ़ेगा, लेवल बढ़ेगा, और इसके वजह से जो समुद्र के किनारे देश हैं वो डूब जाएंगे, जैसे कि हम लोगों का मालदीव है, ठीक है, हम लोग का पड़ोसी दोस्त सॉरी पड़ोसी देश बंगला बांग्लादेश है, गुजरात है, जो समुद्र के किनारे हैं वो डूब जाने की खतरा रहेगी उन लोगों को। आब आब व हवा में क्या हो रही है, तब्दीली हो रही है, यानी कि क्लाइमेट में चेंजेस आ रहे हैं। देख रहे हैं आजकल गर्मी के, ठंडी के दिनों में भी गर्मी लग रही है। जैसे कि अक्टूबर नवंबर में क्या होने लगता है, ठंडा पड़ने लगता है, लेकिन अब अक्टूबर नवंबर में भी गर्मी दिख रही है, गर्मी लग रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा यही ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ही हो रहा है। ठंडी रहना चाहिए तो गर्मी ही लग रहा है ठंडी के दिनों में, ठीक है, सर्दी के मौसम में। आगे देखिए, कई ठंडे मुल्कों में गर्मी पड़ने, अब जहाँ जहाँ वो शहर जहाँ पर ठंडी पड़ती थी अब वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लगी है। ये सब किसके वजह से हो रहा है? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हो रहा है। आगे देखिए, जानवर व पौधे दुनिया से ख़त्म होते जा रहे हैं, ये तो आप लोगों को मालूम ही है। बैक्टीरिया या जरासीम, जरासीम को क्या बोलते हैं? जर्म्स। तो बैक्टीरिया, जर्म्स और वायरस का पनपना, जिसके वजह से ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने की वजह से बैक्टीरिया, जर्म्स, वायरस ये क्या हो रहा है, पनप रहे हैं। और अभी तो आप लोग झेले कोरोना वायरस, क्या कोरोना वायरस ने धमाका मचाया है पूरे दुनिया में, ठीक है। आगे देखिए, तूफान व सैलाब के कहत, यानी कि जिसके वजह से बैक्टीरिया, जरासीम और वायरस तो आए आएंगे ही नए नए, और उसके साथ तूफान व सैलाब भी आएगा ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने की वजह से, ठीक है। ये सारी मुश्किलों का हमें सामना करना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है हम ग्लोबल वार्मिंग को क्या करें, घटाएं, ठीक है। तो घटाने का यानी कि इससे बचाव का क्या उपाय हो सकता है? तो उपाय देखिए, जंगलों को कटने से रोकना है, जितना हो सके पेड़ पौधों को लगाना है और उसे फलने फूलने देना है, ठीक है। जंगलों को कटने से रोकना है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा हो सके पेड़ पौधे लगाने की कोशिश कीजिए अपने घर के चारों, आप लोग खुद भी कर सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है, नहीं तो पूरी दुनिया को क्या करना पड़ेगा, इसका करना पड़ेगा, इसको झेलना पड़ेगा। आगे देखिए, गैस फैलने वाली गाड़ियां पर पाबंदी लगानी पड़ेगी। जो गैस फैला रही हैं, जो गाड़ियां में से गैस निकलती है वो गाड़ियों पर क्या करनी पड़ेगी, पाबंदी लगानी पड़ेगी। अब वैसे भी इलेक्ट्रिक गाड़ियां आना स्टार्ट हो गई हैं, ठीक है। लकड़ियों और कोयलों को कम से कम जलाया जाना चाहिए, ये सही बात है। लकड़ी कोयले कम जलेंगे तो उसमें से धुआं कम निकलेगा और हम लोगों का ग्लोबल वार्मिंग कम होगा, ग्रीन हाउस गैस की बढ़ंती कम हो जाएगी थोड़ी। आगे देखिए, ये हो गया आप लोगों के बचाव, मतलब कैसे आप लोग बचा सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ने से, ठीक है। आगे देखिए, 2007 में क्यूटो में कॉन्फ्रेंस हुआ था। 2007 ईस्वी में क्या हुआ था, क्यूटो नाम का कोई शहर है, उसमें कॉन्फ्रेंस हुआ था और उसमें दस्तावेज़ तैयार किए गए थे, किससे, ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए, इससे बचाव के लिए, और लगभग सभी मुल्कों में बांटे गए थे और उस पर सिग्नेचर करवाए गए थे ताकि इससे बचाव किया जा सके ग्लोबल वार्मिंग से, ठीक है। फिर हुआ था अमेरिका के साबिक़ नायब सदर, इसको समझते हैं, पूर्व उपाध्यक्ष, ठीक है, एलगोरे नाम के थे, अमेरिका के कोई एलगोरे नाम के पूर्व उपाध्यक्ष थे। उन्होंने पूरे मुल्क में घूम घूम कर global warming, जी और डब्लू लिख दी हूँ शॉर्टकट में, ज़्यादा ये स्पेस ना ले इसीलिए, global warming से बचने के लिए तकरीरें की और बुक भी दी, किताबें भी बांटी। कौन? अमेरिका के साबिक नायब सदर यानी कि पूर्व उपाध्यक्ष एलगोरे नाम के थे। उन्होंने पूरे मुल्क में, पूरे शहर में घूम घूम कर तकरीरें दी कि global warming से बचने के उपाय सोचिए, और उसके साथ साथ इन्होंने एक किताब भी पेश की, उन लोगों को दी, जिसमें global warming के बचने के बहुत सारे कायदे और कानून लिखे हुए थे। ठीक है, आगे देखिए, ये देखिए, ये सत्ताईस है, ठीक है, सत्ताईस दिसंबर से इकतीस दिसंबर दो हज़ार आठ ईस्वी तक पाँच दिनों तक बाल विज्ञान कांग्रेस नागालैंड के शहर दीमापुर में ऐसा हुआ था। देखिए सत्ताईस दिसंबर से इकतीस दिसंबर पाँच दिन हो रहा है, पाँच दिन तक दो हज़ार आठ ईस्वी में क्या हुआ था, बाल विज्ञान कांग्रेस खोला गया था, जो कि नागालैंड के शहर दीमापुर में ये क्या पूरी बैठक बैठाई गई थी। ठीक है, और उसमें आगे देखिए यहाँ पर, उसमें साबिके, साबिके सदर हिंद और आलमगीर, आलमगीर शोहरत याफ्ता साइंसदां जनाब A.P.J. Abdul Kalam क्या चीफ गेस्ट के तौर पर आए थे उस बैठक में। साबिक सदर हिंद मतलब इंडिया के, भारत के पूर्व राष्ट्रपति, और आलमगीर शोहरत याफ्ता मतलब फेमस क्या साइंटिस्ट, शोहरत याफ्ता साइंसदां यानी कि दुनिया के पूरे वर्ल्ड फेमस जो साइंटिस्ट थे वो थे जनाब A.P.J. Abdul Kalam. और वो उस बैठक में जो पाँच दिनों तक चली थी उसमें क्या थे, चीफ गेस्ट के तौर पर आए हुए थे। ठीक है, और उस पाँच दिनों का जो कॉम ये चल रहा था बाल विज्ञान कांग्रेस, बत्तीस मुल्कों से, बत्तीस अलग अलग शहरों से पाँच सौ बावन क्या आए थे, स्टूडेंट आए थे, छात्र व छात्रा आए थे। और एक सौ पैंसठ, देखिए एक सौ पैंसठ लिखा है, वन हंड्रेड सिक्सटी फाइव टीचर्स आए थे यानी कि शिक्षक आए थे उसमें। ठीक है, और वो जो बाल विज्ञान कांग्रेस पाँच दिनों तक चला था उसका दो ही एम था, दो ही मोटो था, क्या चीज़, पॉल्यूशन कम करना और global warming कम करना। और उसमें हमारे जो A.P.J. Abdul Kalam हैं, भारत के पूर्व राष्ट्रपति, ठीक है, वो एक मंत्र दे गए किस चीज़ को, global warming को कम करने के लिए। और वो मंत्र क्या थी, वो क्या था नुस्खा, वो नुस्खा था दस से सत्रह साल के उम्र के, दस से सत्रह साल के उम्र के बीस लाख बच्चे, कितने, बीस लाख बच्चे पाँच पाँच अगर पेड़ लगाए तो हम global warming को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा मंत्र दिए थे A.P.J. Abdul Kalam ने। ठीक है, तो इस तरह ये आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट होता है, global warming के बारे में पूरी जानकारी मिल गई। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को भी देख लेते हैं। वैसे तो मैं सारी चीज़ें बता दी हूँ, आप लोग खुद इसका क्वेश्चन पढ़कर इसका आंसर दे सकते हैं, हर एक एक चीज़ बता दी हूँ। ठीक है, फिर भी मैं फटाफट आप लोगों को क्लियर करा देती हूँ। देखिए यहाँ से है मारूजी सवालात, ठीक है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आप लोग बनाते हैं, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो हम मैं शुरू में ही बताई थी, संगीन मसला है, तो सी लगा दीजिएगा, जीम संगीन मसला। दो नंबर सवाल है, carbon dioxide गैस में कितना इजाफा हुआ है? तो carbon dioxide गैस में इकतीस परसेंट का इजाफा हुआ है, तो जिस ऑप्शन में इकतीस प्रतिशत है उस पर क्या कर लेना है, आप लोगों को टिक लगा देना है। ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ वर्षों में कितना बढ़ गया है? तो ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ वर्षों में कितना बढ़ गया है? जीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड। तो आप लोग जिस जिस ऑप्शन में दाल, डी ऑप्शन में क्या है, जीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, इसको टिक लगा देना है। चार नंबर सवाल है, बाल विज्ञान कांग्रेस 2008 ईस्वी भारत के किस शहर में मुनाकद हुआ? ये जो बाल विज्ञान अभी बताई थी ना, बाल विज्ञान, हाँ, बाल विज्ञान कांग्रेस नागालैंड के शहर दीमापुर में हुआ था, ठीक है। तो दीमापुर इसमें दिया होगा, हाँ दिया तो है, जीम लगा दीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग कॉन्फ्रेंस 2007 ईस्वी में हुई थी, तो इसमें 2007 लगा दीजिएगा, फर्स्ट ऑप्शन में ही दिया है। अब आगे बात करते हैं मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल, ज़मीन सभी जानदारों के लिए मुनासिब है या गैर मुनासिब? मतलब सूटेबल है कि सूटेबल नहीं है? तो हम लोगों के लिए मुनासिब है, सभी जानदारों के लिए, पेड़ पौधे, हम इंसानों के लिए। तो आप लोग लिखिएगा ज़मीन सभी जानदारों के लिए मुनासिब है। दूसरा सवाल, ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो ग्लोबल वार्मिंग संगीन मसला है पूरी दुनिया के लिए, ठीक है। तीसरा सवाल है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है? तो ग्लोबल वार्मिंग अभी तो मैं बता दी कि जो ज़मीन का दर्जा हरारत रफ्ता रफ्ता बढ़ रहा है उसी को बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। आप लोग लिख सकते हैं। अब मैं हर चीज़ बता दी हूँ, अब आंसर नहीं बताऊंगी, डायरेक्ट मैं आप लोग को क्वेश्चन ही समझा दे रही हूँ, आप लोग खुद से आंसर बनाएंगे, ठीक है। चार नंबर सवाल है, ग्रीन हाउस गैसों में कौन कौन गैस है? इन सभी गैसों का नाम लिख देना है, हो गया क्लियर बात। पाँच नंबर सवाल, ज़मीन के दर्जा हरारत में carbon dioxide और mithen गैस का कितना इजाफा हुआ है? ज़मीन के जो टेम्परेचर है उसमें carbon dioxide और mithen गैस, इन दोनों का इजाफा, carbon dioxide का इकतीस प्रतिशत और इसका उनचास प्रतिशत इजाफा हुआ है, यही लिख देना है बस। मतलब हर एक एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लीजिए फटाफट यहाँ तक। देखिए अगला सवाल है छः नंबर, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा तलबाए को अब्दुल कलाम साहेब साहेब ने कौन सा जादुई मंत्र बताया? यानी कि छात्रों को जो अब्दुल कलाम हम लोगों का A.P.J. Abdul kalam है, वो कौन सा जादुई मंत्र बताया था, तो यही आप लोगों को मंत्र लिख देना है। देखिए ये भी इम्पोर्टेंट है, मैं इसीलिए इसको बॉक्स में कर कर लिख दी हूँ। 10 से 17 साल की उम्र वाले 20 लाख बच्चे 5-5 पेड़ लगाएंगे तो ग्लोबल वार्मिंग को ख़त्म किया जा सकता है। ये हो गया आप लोगों का मुख्तसर सवालात कंप्लीट। आगे है तवील सवालात यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें सबसे पहला सवाल है ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं। फिर ग्लोबल वार्मिंग से आप, अभी तो मैं बता चुकी हूँ हर चीज़, आप लोग खुद से लिखेंगे ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं, डिफिनेशन लिखना है उसका, बताना है। और ये छोटा मत लिखिएगा, ये लंबा लिखिएगा क्योंकि ये तवील सवालात है, दीर्घ मतलब बहुत बड़ा बड़ा आंसर। ठीक है। दूसरा नंबर सवाल है ग्लोबल वार्मिंग के क्या असबाब हैं, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग से कौन कौन से इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा और इसके रीज़न क्या है ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने का, ये Green house gass, ये असरात लिख दीजिएगा। और ये जो मैं carbon dioxide ये सारी यहाँ तक लिख देंगे हो जाएगा आप लोगों का कॉज तक, ठीक है, मतलब अपने हिसाब से लिखिएगा सोच समझ कर, ठीक है। तीसरा सवाल है ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रही है, aalmi hiddat जो बढ़ रहा है, इसके तशवीशनाक बात यानी कि खौफनाक शर्मनाक बात क्या है। तो यही बात है कि ग्लोबल वार्मिंग अगर 1 डिग्री सेंटीग्रेड से 6 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ गया तो हमारे लिए यही शर्मनाक और खौफनाक बात होगी कि हमारे जो समुद्री बर्फ़ है, समुद्री बर्फ़ के जो बड़े-बड़े तोदे और पहाड़ है वो पिघलना स्टार्ट हो जाएंगे, क्लाइमेट में चेंजी, चेंजिंग आ जाएगी, उसके साथ साथ जानवरों और पौधे दुनिया से ख़त्म होने लगेंगे, बैक्टीरिया और जरासीम और क्या है वायरस का बहुत ज़्यादा क्या होगा इजाफा हो जाएगा और बहुत सारी घटनाओं, ये सारी चीज़ें आप लोग शर्मनाक खौफनाक बातें लिख दीजिएगा अपने मन से, ठीक है। अगला सवाल है 4 नंबर, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए क्या-क्या इकदाम उठाए जा सकते हैं, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग aalmi hiddat से बचने के लिए, बचाव के लिए हम कौन-कौन से कदम उठा सकते हैं। तो देखिए मैं यहीं से बताई हूँ, आप लोगों को टिक लगा दे रही हूँ, यहाँ से बताई हूँ, यहाँ से जंगलों को कटने से रोकना, गाय गैस फैलने वाली गाड़ियों पर पाबंदी, लकड़ियों कोयला को कम से कम जलाया जाए, ये सारी चीज़ें क्या है, और अपने मन से लंबा चौड़ा बनाकर लिख देना है, मतलब बचाने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए कौन-कौन से हम लोग कदम उठा सकते हैं, ठीक है, ये अपने मन से भी लिख सकते हैं आप लोग। 5 नंबर सवाल है, इस सबक में जिन अल्फाजों में साबके हैं उन्हें चुनकर जुमले बनाएं। मतलब इस चैप्टर में जो है ना जितने भी साब साबके साबके ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है और उर्दू ग्रामर में तो आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी साबका और लाहका, ठीक है। ये उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से सेव है हम लोगों का, इसी चैनल में वो प्लेलिस्ट आप लोग जाकर उसमें देखिएगा, साबका और लाहका पढ़ाई हूँ, उसको समझिएगा। फिर अपने हिसाब से इस चैप्टर में देखिएगा कि कौन सा साबका है और कौन लाहका है, ठीक है। पहले आप लोगों को ये समझना ज़रूरी है कि साबका और लाहका किसे, लाहका किसे कहते हैं। तो आप लोग जाइए उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट में और वहाँ से देखिए साबका और लाहका, मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। फिर आप लोगों के साथ, आप लोगों का ये इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट होता है, चैप्टर नंबर 6, ठीक है, दरख्शा।
नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर सेवन को स्टार्ट करेंगे और उसको बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस चैप्टर और इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।